नमस्कार, मैं हूं आपके साथ यशी शुक्ला और आप देख रहे हैं हमारा खास प्रोग्राम सूबा बोलेगा। सूबा बोलेगा में आज हम बात करेंगे किट में खेल, जांच में फेल। कोरोना संकट के बीच यूपी में एक हिलाने वाली खबर आई है। Lucknow के केजीएमयू की जांच में चीन व कोरिया की कोरोना किट फेल हो गई है। ट्रायल के लिए आईएन किट पर इस्तेमाल भर्ती मरीजों की जांच में किया गया। पॉजिटिव मरीजों को किट ने नेगेटिव करार दिया, जबकि इलाज के बाद जांच में मरीज पॉजिटिव मिले हैं। इसके बाद केजीएमयू ने दोनों देशों की किट को चलन में लाने की मान्यता नहीं दी। हालांकि गुणवत्ता पर सवाल उठने के बाद चीन की किट पर पहले ही भारत ने प्रतिबंध लगा दिया है। Indian Council for Medical Research ने केजीएमयू के माइक्रोबायोलॉजी विभाग को कोविड-19 जांच में इस्तेमाल होने वाली किट को मंजूरी व सत्यापन के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में चिन्हित किया है। अब इस संबंध में आईसीएमआर के डॉक्टर जीएस तोतेजा ने केजीएमयू को पत्र भी जारी किया है। केजीएमयू कुलपति डॉक्टर एमएलबी भट्ट ने के मुताबिक बीते दिनों चीन व कोरिया से ट्रायल के रूप में रैपिड व पीसीआर किट भेजी गई थी। अलग अलग बैच की करीब 25 किट का इस्तेमाल बतौर ट्रायल किया गया था। अब इनका इस्तेमाल भर्ती कोरोना मरीजों की जांच में किया गया। जांच में किट उपयुक्त नहीं पाई गई। इसकी सूचना आईसीएमआर व दूसरे जिम्मेदार अधिकारियों को दे दी गई। आपको बता दें कि देश के कुल 9 संस्थान हैं जो किट की गुणवत्ता को परखने व मंजूरी देने के लिए अधिकृत किया गया है। इनमें से आईसीएमआर के 7 रिसर्च सेंटर हैं और पीजीआई चंडीगढ़ व केजीएमयू को इसके लिए अधिकृत किया गया है। सूबा पूछ रहा है कि आखिर बड़ी लापरवाही पर चीन के सामानों पर प्रतिबंध कब लगेगा और कोरोना वायरस संकट के बीच चीन शर्मनाक हरकत क्यों कर रहा है? क्या चीन किसी साजिश के तहत भारत में खराब जांच किट भेज रहा है? क्या चीन हमारी मजबूरी का नाजायज फायदा उठा रहा है?
ये आईसीएमआर के द्वारा विदेशों से अप्रूव्ड यूएसएफडीए या यूरोपियन अप्रूवल के बाद किट्स जांच के लिए भारत में प्रयोग करने के लिए अनुमति दी जाती है, खास तौर से पीसीआर की किट या रैपिड टेस्ट या एंटीबॉडी किट के लिए। वर्तमान में कोरोना की बढ़ती हुई संख्या को देखने के कारण तमाम ऐसी विश्व के संस्थान हैं जिनके पास अपनी जांच की किट्स हैं, वो भारत में भी सप्लाई करना चाहते हैं। उनका अप्रूवल का वैलिडेशन का कार्य अभी तक आईसीएमआर ही करता था, लेकिन बढ़ती हुई आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए ये वैलिडेशन की जिम्मेदारी कुछ संस्थानों को आईसीएमआर ने और दिया है। उसमें किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय का भी माइक्रोबायोलॉजी के विभाग को ये जिम्मेदारी दी गई है, जिसमें हम लोग इस टेस्ट की किट का।
चीन व कोरिया से भारत में आई कोरोना किट केजीएमयू के पहले ही ट्रायल में फेल हो गई है। ट्रायल के लिए आई इन किटों का इस्तेमाल भर्ती मरीजों की जांच में किया गया। पॉजिटिव मरीजों की रिपोर्ट को किट ने निगेटिव करार दिया, जिसके बाद एलाइजा से इन मरीजों की जांच की गई तो उनकी रिपोर्ट दोबारा पॉजिटिव आई, जिसके बाद केजीएमयू ने इन किटों को चलन में लाने से इनकार कर दिया। हालांकि आईसीएमआर समेत उच्चाधिकारियों को केजीएमयू ने सूचित कर दिया है। आईसीएमआर ने केजीएमयू के कोविड-19 हॉस्पिटल के माइक्रोबायोलॉजी विभाग को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस चिन्हित किया है। केजीएमयू के प्रमाण पत्र के बगैर इन किटों को Uttar Pradesh या देश के किसी भी संस्थान में प्रयोग में नहीं लाया जाएगा। जय कृष्णा के KNews, Lucknow.
और हमारे साथ सुरेश अवस्थी Kanpur से जुड़ चुके हैं। सुरेश जी, अपनी राय रखिए।
मैम, मैं ये कहना चाहता हूँ, चीन ने जो इतनी घिनौनी हरकत भारत के लिए किया है उसको माननीय प्रधानमंत्री जी को भी नहीं बख्शेंगे। हाँ मैम, आपकी आवाज, मेरी आवाज आ रही मैम?
जी, आपकी आवाज हम तक पहुंच रही है, आप अपनी राय रखिए।
हाँ, मैं ये कहना चाहता हूँ, जो चीन ने जो घिनौनी हरकतें जो की है भारत के लिए, इसको माननीय प्रधानमंत्री जी भी इसको मुंह तोड़ जवाब देंगे और चीन में जो सामान बिक रहा है उस पर भी प्रतिबंध लगाएं और चीन को मुंह तोड़ जवाब देने का काम करेगी भारतीय जनता पार्टी।
जी बिल्कुल सुरेश जी, अपनी राय साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि हमारे दर्शक ने ये बात कही कि हाँ, मुंहतोड़ जवाब देना चीन को बेहद ज़रूरी हो गया है, क्योंकि जिस तरीके से वो आम जनता की सेहत के साथ खिलवाड़ हो रहा है, जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया कि जो लोग पॉजिटिव थे अगर उस किट के यूज़ करें और उसके बाद जब उसमें जो रिपोर्ट आती है वो नेगेटिव आती है, तो कहीं ना कहीं ये लोगों की जान के साथ खिलवाड़ हो रहा है। एक तरफ हम कहते हैं जान भी बचाना है, जहान भी बचाना है, तो जान के साथ आखिर ऐसी लापरवाही क्यों हो रही है? और हमारे साथ सुमेर जो हैं वो Rajasthan से जुड़ चुके हैं। सुमेर, अपना सवाल पूछिए, सॉरी अपनी राय रखिए।
मेरा सवाल नहीं, मेरी राय ये है, ये माननीय प्रधानमंत्री भारत सरकार ने चाइना से डिपॉजिट
जी लगता है सुमेर जी से संपर्क नहीं हो पा रहा है, आप हमें फिर से संपर्क कर सकते हैं। जिस तरीके से लगातार जो चीन ऐसी हरकतें कर रहा है, एक शर्मनाक चेहरा चीन का हर बार सामने आता है। चीन हमेशा ऐसी हरकतें करता है और इस वक्त वो देश की जनता के साथ खिलवाड़ कर रहा है, देश की जनता की जो जान है उसके साथ खिलवाड़ हो रही है। जिस तरीके से किट में लोगों की रिपोर्ट्स नेगेटिव आ रही हैं, हालांकि वो लोग जो पॉजिटिव हैं उनके साथ खिलवाड़ हो रहा है और कहीं ना कहीं चीन की जो चीज़ें हैं उन पर बहिष्कार करना बेहद ज़रूरी है। और हमारे साथ कैलाश झांसी से जुड़ चुके हैं। कैलाश, अपनी राय रखिए।
हाँ मैडम, हमारा ये कहना है कि चाइना जो हमारा कभी भी दोस्त नहीं रहा सन 62 से लेकर अभी तक, और चाइना ने जो किट भेजी है वो उसमें कोरोना जैसी बीमारी फैल रही है, हर चीज बंद कर देना चाहिए, ना आदान उससे हर चीज बंद कर देना चाहिए।
जी
तो देश हमारा पूरे चाइना लाइफ लेकर चल रहा है, तो तक ही के साथ आया युद्ध दिया था चाइना, और ये तो हमारा बहुत पुराना दुश्मन है मैडम, हर चीज बंद कर देना दूर देश से। IPS और IAS।
जी कैलाश जी, अपनी राय रखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी खबर पर हमारे साथ जय कृष्णा जुड़ चुके हैं Lucknow से, जो कि संवाददाता हैं। उनसे जानेंगे कि आखिर इतनी बड़ी लापरवाही चीन कर रहा है, चीन के सामानों पर आखिर प्रतिबंध कब लगेगा, ये एक बड़ा सवाल है। जी जय, क्या आप हमारी बात सुन पा रहे हैं?
जी बिल्कुल, आपको बता दें जिस तरह से लगातार कोरिया और चीन के द्वारा कोरोना किट राजधानी Lucknow में सप्लाई की गई थी, जिसकी गुणवत्ता जांचने की जिम्मेदारी केजीएमयू को दी गई थी और केजीएमयू के पहले ही ट्रायल में यह जांच किट पूरी तरह से फेल साबित हुई है, जिसके बाद केजीएमयू ने इस बात की जानकारी आईसीएमआर समेत कुछ अधिकारियों को भी दी है कि जो ये किट कोरिया व चीन के द्वारा भेजी गई थी, इसमें पॉजिटिव मरीजों को भी निगेटिव करार दिया था, जिसके बाद एलाइसा से उन मरीजों की दोबारा जांच की गई और उन सभी मरीजों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। कहीं ना कहीं जो चीन है उसकी किट पर पहले भी गुणवत्ता के कई सवालिया निशान खड़े हुए थे, जिसके बाद भारत ने चीन की किट पर पहले ही प्रतिबंध लगा दिया था और अब कहीं ना कहीं कोरिया की किट पर भी प्रतिबंध लगाने की तैयारी चल रही है। आईसीएमआर ने केजीएमयू के माइक्रोबायोलॉजी विभाग की कोविड-19 को जो किट है इस्तेमाल होने वाली, इसकी मंजूरी व सत्यापन की जिम्मेदारी दी है और केजीएमयू के वीसी एमएलबी भट्ट का कहना है कि जो कोरिया व चीन के द्वारा किट भेजी गई है उसकी गुणवत्ता उपयुक्त नहीं है कोरोना मरीजों के लिए, जिसकी वजह से उसका इस्तेमाल नहीं किया जाएगा।
जी जय, आपसे आगे बात करेंगे। हमारे साथ एक दर्शक सुमेर Rajasthan से जुड़ चुके हैं। सुमेर, अपनी राय रखिए।
मेरी राय ये है जी, जब दीपावली पे भी माननीय प्रधानमंत्री भारत सरकार द्वारा सामान लेने से मना कर दिया था और लोगों को कहा गया था कि भी चाइना की बनी हुई चीजें इस्तेमाल मत करो, तो आपको जो है ये किट के संबंध में भी ये कहना है कि इनसे नहीं लेना चाहिए था सामान, ये हमेशा दगा करता है इसके साथ। और हमारे मुख्यमंत्री अशोक जी गहलोत ने तो इसको दूसरे दिन ही बंद कर दिया था, इसको अनफिट कर दिया था।
जी सुमेश जी, अपनी राय रखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय आपके पास वापस आएंगे। उससे पहले हमारे साथ उमेश जैन है मेरठ से। उमेश, अपनी राय रखिए।
नमस्कार नमस्कार।
जी
मैं ये कहना चाह रहा था कि जो चीन से मैं ये कहना चाह रहा था कि चीन से कोई सामान नहीं लेना चाहिए और उसने हमेशा धोखा दिया है, होता है और ये भी अब वायरस के लिए कर रहे हैं तो फिर नकली बेच देते हैं दवाइयों का।
उमेश जी की आवाज हम तक स्पष्ट नहीं आ पा रही है। उमेश जी, आप हमें फिर से कॉल कर सकते हैं। जयकृष्णा आपके पास वापस आएंगे। जिस तरीके से दर्शक भी ये बात कह रहे हैं कि जब दीपावली के दिन भी चीजें चाइना का जब बहिष्कार होता है तो आखिर किट अगर उनसे मंगवाई भी गई थी तो 9 संस्थान हैं जो किट की गुणवत्ता को परखने व मंजूरी देने के लिए अधिकृत किए गए हैं। उसके बाद भी इस तरीके की लापरवाही जो चीन के द्वारा की गई है, लोगों की जान के साथ खिलवाड़ किया गया है।
बिल्कुल, आपको बता दें, लगातार जब से कोरोना वायरस की वैश्विक महामारी को WHO ने घोषित किया।
और सीधे।